नमस्कार दोस्तों आप सभी को छोट नाकपूर प्यानों में हरदिक स्वागत है जार घंडी जोहार है तो दोस्तों आज हम लोग नाकपूरी का एक बेहतरेन सा गाना तुर लाल-लाल साड़ी रे पियर-पियर साड़ी रे देखी के दीवाना करे ला रे तो इस गाने को आज इतना प्यारा सा गाना को याद दिलाने के लिए तो सबसे पहले मैं प्ले करके आप सभी को सुनाता हूँ उसके बाद One Finger में इसका पूरा टोटोरियल मैं अच्छे से बता दूँगा तो आप लोग विडियो के आखरी तक बन रहे हैं झाला सुनाता हूँ झाल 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 दोस्तों तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं इस धुन को प्ले करने के लिए कौन कौन से नोट्स का और कैसे इस्तमाल हुआ है तो यहां से देखे मैंने इस वाले की को लिया था एक दो तीन चार पांच तो आप लोग में गाना का धुन को मातर ये पांच नोट्स से असानी से प्ले कर पाएंगे लेकिन मैंने हलका सा इसका भी सारा लिया था एक जगा जो थोड़ा सा म्यूजिक टैप का जो पाट है उस लोग कैसे प्ले कर पाएंगे तो गाना का बोल था तो लाल लाल सारी रे तो पियर पियर सारी रे देखी के दीवाना करे ला रे इस टैप में है तो दो तरीकास उठा सकते हैं यदि आप ये बोलाते हैं कि तो लाल लाल सारी तो उसके लिए आपको इसको भी लेना पड़े और सिधिया आप लाल-लल साधी रे पियर-पियर साधी रे ऐसा करते हैं तो अब उसके लिए आपको डेरेट यहां सुथाना होगा तो हम यहां से लेते हैं तो लाल-लल साधी रे ऐसे करके इस टाप में दिखी के दीवाना करे ला रे यहीं पर थोड़ा म्यूजिक टैप में है यह चिकाने चाम मेली छोड़ी रहे चाम कल गोरी छोड़ी रहे तो यह होगी आपका फस्त भाग उसके बाद इसका सिकेंड भाग देखिए इस टैप में कुछ है दिला के चूराए लेले गोरी रेतों पगल बनाय लेले गोरी रेतों इस टैप में है तो उसको लेंगे हम लोग यहां से ऐसे इस टैप में है लाल पाइड साड़ी गजरक हपा वाली दिला के लूट लेले रहे हैं तो यह थाप का सिकेंड भाग उसके बाद इसका थर्ड भाग देखिए ऐसे हैं एके गोमर दिल छोड़ी एके गोमर जान उड़ाय लेगे ले गोरी मुर प्रान इस टैप में है तो उसको भी क्या करेंगे यहां से लेंगे ऐसे ऐसे हो गया उसके बाद दिला के समलावनी तो है हमर रानी ऐसे हैं जा बेना मोके छोड़ के उसका फिर सुरू वाला है तो उसको हम रिपेट नहीं करते हैं तो वीडियो काफे लंबा हो जाएगा तो आसा करते हैं आप सभी को समझ माग गया होगा तो वीडियो आपके लिए यूजफूल रहा तो एक लाइक कर देजिए और चैनल पे नए हैं अभी तक सस्क्राइब ने किये हैं तो जरूर एक बार चोटनागपूर प्यानों को सस्क्राइब भी कर देजिए तो आज के लिए यहीं तक धन्यवाद